EBook कैसे क्रिएट करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो हमें टॉपिक डिसाइड करना है कि किस टॉपिक पर हम EBook बनाएंगे। जैसे मान लो मेरी एक्सपर्टीज है ब्लॉगिंग में, यूट्यूब में, तो मैं तो इनके ऊपर मैं लिख सकता हूँ, या फिर ऑनलाइन पैसे कमाने के मुझे काफ़ी सारे तरीके बताए तो इसके ऊपर मैं EBook बना सकता हूँ। आप कैसे बनाओगे, आप किस टॉपिक पर बनाओगे? तो आपको चार चीज़ें मैं बताता हूँ। सबसे पहला है नॉलेज, दूसरा है एक्सपर्टीज, तीसरा है पैशन, किस फील्ड में आपका पैशन ज़्यादा है तो उसको आप सीख सकते हो ईजिली, और प्रॉब्लम्स है को क्या क्या प्रॉब्लम्स है और उसके सॉल्यूशंस आप फाइंड करो, खुद खुद एक्सपीरियंस करो और फिर उसको EBook के फॉर्म में बना के आप EBook लिख सकते हो। अगर आइडियाज़ की बात करें तो ज़्यादातर आइडियाज़ ऐसे चल सकते हैं, how to, जैसे यहाँ पे how to make money online के ऊपर इन्होंने लिखा था, how to earn from Instagram, क्योंकि ये इंस्टाग्राम पेज है तो ये कैसे अर्न करते हैं उसके बारे में भी बता दिया। मतलब जिस चीज़ से इनकम कर रहे हैं उसी चीज़ को शेयर कर रहे हैं, तो एक उनकी एक्सपर्टीज हो गई, इन्होंने कैसे ग्रो किया होगा इंस्टाग्राम पेज को उसके बारे में अगर बताया होगा इन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट ऐसे ही हम बात कर सकते हैं कि आप किसी भी फील्ड में, लाइक वो ऑफलाइन कोई फील्ड हो सकता है कि आप उस फील्ड में मास्टर हो। फोटोग्राफी की बात कर लेते हैं, आपको फोटोग्राफी काफ़ी अच्छी आती है तो आप उसके ऊपर एक EBook बना सकते हो, तीस चालीस पेज का, पचास पेज का, या फिर जितने में भी वो कोर्स आ जाए, वो पूरा फुल वो डिटेल आ जाए। ये भी हो सकता है कि यूट्यूब चैनल कैसे खोलना है उसका आप EBook क्रिएट कर सकते हो। तो इस तरीके से काफ़ी सारे आइडियाज़ है। जब आप इन चारों चीज़ों पे नॉलेज, एक्सपर्टीज, पैशन और अप प्रॉब्लम्स के अराउंड जब आप देखोगे तो आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे कि आपको किस टॉपिक पे EBook लिखना है। चलो टॉपिक तो हमें क्लियर हो गया, अब हमें EBook कैसे लिखना है। गूगल डॉक्स पे आप जाओगे, आप पहले आउटलाइन बनाओगे, ठीक है, जो भी आपका वो है। जैसे मान लो कि हम एक टॉपिक चुन लेते हैं फोटोग्राफी से रिलेटेड कि यार डी एस एल आर से फोटो कैसे क्लिक करें, अगर कोई बंदा नया नया डी एस एल आर खरीदता है तो उसके लिए आप हिंदी में, इंग्लिश में, किसी भी लैंग्वेज में आप अगर EBook बनाना चाहते हो, ठीक है, तो कैसे बनाओगे? तो आप गूगल डॉक्स पे जाओ, वहां पर पहले पॉइंटर्स आप लिख लो, how to click photos with D S L R. यहाँ पे पॉइंटर्स लिख लो कि क्या क्या इसमें कवर करोगे। रिसर्च करने के बाद, वेल रिसर्च करके आप पहले पॉइंटर्स लिखो, फिर उसके बारे में डिटेल से आप लिखोगे तो आपके पास एक मोटा मोटा एक पूरा टेक्स्ट के फॉर्म में चीजें हो जाएंगी। हो सकता है कहीं कहीं के कहीं कहीं पे पिक्चर्स का भी इस्तेमाल हो, तो पिक्चर्स भी आपको वहां पे डालने पड़ेंगे। तो एक रॉ फॉर्मेट में, एक डॉक्स के फॉर्मेट में आप पूरा का पूरा EBook तैयार कर लोगे। पिछले साल मैंने बनाया था कि how to start blogging, तो यहाँ पर आप देखोगे हिंदी में ही मैंने बनाया था, पूरा का पूरा EBook है। I think ये ट्वेंटी नाइन पेज का है, पूरा स्टार्ट से लेके एंड तक था, और ये फ्री में मैंने बनाया था, मैंने कोई पैसा नहीं रखा था इसका। क्या इसमें आप देख सकते हो काफ़ी इमेजेस वगैरह हैं। तो इतना बढ़िया फॉर्मेट नहीं है ये EBook का। EBook थोड़ा सा जितना अट्रैक्टिव बनाओगे, ऑडियंस को पढ़ने में जितनी आसानी होगी उतना ही बढ़िया होगा। जब आपका ऐसे बन जाएगा गूगल डॉक्स में, जैसे गूगल डॉक्स में जब आपका ऐसा बन जाएगा, फिर आना है किसी भी ग्राफिक्स रिलेटेड सॉफ्टवेयर पे, जैसे कैनवा पे मैं जाता हूँ।
आप कैनवा पे जाओ, कैनवा पे फ्री में आपको EBook के फॉर्मेट मिल जाएंगे। यहाँ पे आप खाली सर्च करो EBook. कैनवा ग्राफिक के लिए काफ़ी सही टूल है और फ्री वाला ही मैं इस्तेमाल करता हूँ, मैं प्रो वर्जन मैंने लिया नहीं हुआ है। तो आप इसमें से कोई भी एक जो फ्री वाला है आप उसको उठा सकते हो, जो आपको थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे। आप यहाँ से देख सकते हो, इसको उठा सकते हो। यहाँ पर अपने EBook का टाइटल दे सकते हो, जैसे कि मैंने बनाने की कोशिश करी है। यहाँ पर आप देख सकते हो Satish K videos present free blogging A to Z Hindi में। और यहाँ पर आप थोड़े से इमेजेस वगैरह लगा सकते हो और यहाँ पर आपको सारे एलिमेंट्स वगैरह मिल जाएंगे जो भी आप चाहोगे। डॉलर का सिंबल, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगा। कैनवा को अगर आप एक्सप्लोर करोगे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इवन हिंदी में टाइप करने के लिए आप गूगल इनपुट टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्सटेंशन है, आप उसको क्रोम में लगा सकते हैं और उसके बाद जो भी आप टाइप इंग्लिश में करेंगे ऑटोमेटिक हिंदी में टाइपिंग होती जाएगी। तो अब मैंने क्या किया है, यहाँ से मैंने एक पहला पेज बना लिया। आपको भी क्या करना है, EBook का बढ़िया सा कवर बना लेना है। तो ये EBook का कवर हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट जो आता है हमारा कि शुरुआत हम कैसे करेंगे कि एक इंडेक्स बनाएंगे कि इस इस कोर्स में या फिर इस EBook में क्या क्या होने वाला है। तो वो EBook बनाने के लिए आप यहाँ पर जैसे मान लीजिए मैंने लिखा है ब्लॉगिंग, ब्लॉग कैसे शुरू करें और पैसे कैसे कमाएं। तो इस EBook में आप जानेंगे कि ब्लॉग टॉपिक कैसे चुनें, डोमेन कैसे खरीदें, होस्टिंग कैसे खरीदें, ब्लॉग सेटअप कैसे करें, मोनेटाइज कैसे करें और भी सभी जानकारियां जो आपको एक अच्छा ब्लॉगर बनने में मदद करेगी। तो ये शुरुआत में लिख दिया ताकि एक जो भी EBook पढ़ रहा है उसको एक आइडिया हो जाए कि वो क्या सीखने वाला है, उसके काम की चीज़ है भी या नहीं। फिर वहां से हम शुरुआत करेंगे। एंड जो हमारा यहाँ पर आप देख सकते हो जो ब्लॉगिंग का कोर्स था, अब अब क्या करना है, आपको एक कॉपी करना है, मेरा नहीं अपना लिखा हुआ, ठीक है, इसको कॉपी करना है और वैसे ही यहाँ पर ऐड पेजेस करके यहाँ पर फिर पेस्ट कर देना है। आप जितने भी पेजेस होंगे आप ऐड करते जाएंगे बढ़िया से, और जहाँ जहाँ पे इमेजेस होंगे इमेजेस भी आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देखोगे अपलोड करने का ऑप्शन है और यहाँ से ही आप इमेजेस ऐड कर सकते हो। जैसे मान लो मेरे को कोई इमेज ऐड करना है, इसी को ऐड करना है, तो मैंने यहाँ पे इमेज ऐड कर दिया। इसके अलावा गाइस आप जो भी EBook क्रिएट कर रहे हो, अगर कोई अफिलिएट प्रोडक्ट है, अफिलिएट लिंक अगर आप लगा सकते हो तो ये भी आपके लिए फ़ायदा हो जाएगा कि कोई बंदा जो EBook पढ़ रहा है, जब वो EBook पढ़ेगा तो वहाँ से अफिलिएट लिंक पे भी क्लिक करेगा और आपको जब सेल होगा तो आपको वहाँ से भी पैसे मिलेंगे। तो ये फ़ायदा हो जाता है। प्लस इमेजेस वगैरह लगाने से क्या होता है कि ऑडियंस को अच्छे से समझ में आती है। EBook क्रिएट करना आपको थोड़ा सा टाइम ले सकता है, बट एक बार अगर आपने बना लिया आप काफ़ी लाइक टाइम तक पैसे बनाते रहोगे और पैसिव इनकम बनाते रहोगे। और एक तरीका अगर आपको पता चल गया, जितने भी आपको स्किल्स आते हैं, बहुत सारे लोग फ्रीलांसिंग कर रहे होंगे, तो जो भी आप काम करते हो ग्राफिक डिजाइनिंग का, उसके ऊपर आप EBook क्रिएट कर सकते हो, एडिटिंग करते हो उसके ऊपर आप EBook क्रिएट कर सकते हो। तो काफ़ी कंटेंट काफ़ी है जिसको आप EBook का मतलब हो गया कि एक पर्टिकुलर कोई चीज़, how to ultimate guide, उसको एक EBook के फॉर्म में लेके आप लोगों के सामने परोस रहे हो, एक ही जगह पे सारा मटेरियल, एक कोर्स का एक छोटा सा फॉर्म समझ सकते हैं। उस तरीके से EBook को हम बना सकते हैं। जैसे आप देखोगे Instagram पेजेस वाले ऐसे ही अर्न कर रहे हैं, और आप सोचोगे कि इस समय EBook कौन खरीदता है, तो मैंने देखा था जो समकित जी हैं उनसे मैंने स्टैट्स निकलवाए थे, काफ़ी ज़्यादा उन्होंने बुक्स वगैरह सेल करी हैं। तो मेरे को भी काफ़ी अच्छा लगा कि यार ये ऑप्शन हो सकता है, लोग भी लोगों को भी इसके बारे में बताना चाहिए। तो जब ये क्रिएट हो जाएगा ना, अब आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड किस फॉर्मेट में करना है, पी डी एफ में करना है। ऑल पेजेस सेलेक्टिव, अभी जैसे पांच पेजेस का हुआ है तो डाउनलोड कर लेंगे। अब ये हमारा EBook रेडी हो गया। अभी तो ये मैंने आपको दिखाने के लिए छोटा सा बना दिया, बट आपको पूरा क्रिएट करके फिर ऐसे डाउनलोड कर लेना है। ये हमारा EBook रेडी हो गया, इसको हम ओपन करते हैं। आप देखो कितना बढ़िया EBook लग रहा है, जो बंदा पढ़ेगा उसको भी अच्छा लगेगा। और ये फ़ोन में काफ़ी अच्छा रहेगा, अभी ज़्यादातर लोग फ़ोन यूज़ करते हैं तो फ़ोन में काफ़ी अच्छे से ओपन हो गए, इसीलिए मैंने ऐसा साइज़ लिया जो फ़ोन में हो। तो इस तरीके से वो बंदा पढ़ लेगा।